तो दोस्तों आज का मुकाबला, IIT 20 में एक धमाकेदार मुकाबला होने वाला था क्योंकि इसमें मुकाबला था शारजा वारियर्ज बनान डेजर्ट वाइपर्स का Desert Wipers top of the table और चंद्रेश चार्जा वारियर्स एक ऐसी situation में जहां पर उनको मुकाबला जीतना ही था शार्जा के मैदान पर होने वाला ये था हम दोनों ही टीमों की तरफ से सबसे पहले नज़र डालते हैं यूद्कि Desert Wipers ने Toss जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का नहीं लिया लेकिन सबसे बड़ी बात ये निखली कि Desert Wipers ने Toss जीत कर पहले बल्ले बाजी ज़रूर की लेकिन ये शार्जा का Pinch परसो वाला Pinch नहीं था जहांपर रन बरसे आज रनों के लिए वो तरस गए और रोहल मुस्तफा ने शुरवात में अच्छी बल्ले बाजी की आलेक्स हेल्स फिर एक बार बहुत जल्दी आउट हो गए कॉलिन मंद्रो भी जल्दी आउट हो गए उसके बाद हसरंगा को उपर भेजने का एक जो फार्मूला था वो भी नहीं चला और आखिरकार बेनी हावल के 34 सुनों की बदौलत आखिरकार सिर्फ और सिर्फ 148 सुन बना पाए 6 विक्र के नुकसान पर डेज़र्द वाइपर 14 एक्स्ट्रस के साथ गेद बाजी पर नज़र डाल देते हैं जो शार्जा वारियर्स के तरफ से हुआ किसने ज़्यादा विकेट लिया उस पर भी एक नज़र डाल देते हैं दो विकेट निकाले जवाद दौला ने दो विकेट निकाले नूर एमद ने एक विकेट निकाला है मुहमद नभी ने ऐसा लग रहा था कि उन्होंने पकड बना के रखे हुई और ये लक्ष जो उनके सामने उनको मिला था ये एक लक्ष है जो उसे पार कर पाएंगे उनके सामने 149 रनों का लक्ष था शार्जा वार्योस के पास ऐसा लग रहा था कि उनके पास टॉम कोलर कैडमोर और बाकी जो बल्लेबाज हैं तो उससे कोई असरदार बल्लेबाजी होगी पर देखे नहीं हुआ क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि शार्जा वार्योस को पावर प्ले में कोई मोमेंटम ही नहीं मिला और उस वज़े से गुर्बाज और कैडमोर जल्दी आउट होने के बाद हमने एक देखा कि जो डेनली जो नंबर तीन पर आते हैं अमुमन वो नहीं आये स्टॉइनिस और आडम होजे को उपर बेजा गया उनके बीज में एक छोटी पार्टेशिप हुई लेकिन हसारंगा ने लगा अतार विकेट पर विकेट लेकर पूरी की पूरी जो कमर है वो तोड़ दी शार्जा वार्योस की और आखिरकार डेजर्ट वाइपर ये मुकाबला जित गए कॉट्रेल की अच्छी गिनबाजी चार ओर चोटी सन अटके सन का एक विकेट लूक वुड के चार ओर में 20 रन और 3 विकेट और वनिंदू हसरंगा ने चार ओर में मात्र 13 रन देकर 3 विकेट निकाले बिल्कुल इतने ज्यादा डॉट बॉल हुए दबाव बनता गया विकेट गिरते गया और कमर तोड़ दी लूक वुड और वनिंदू हसरंगा ने शार्जा वारियर्स की बल्लेवाजी करम का देखे एक नजर डाल देते हैं डेजर्ट वाइपर ने 148 बनाया 6 विकेट के नुकसान पर बैनी ओवल ने सरवाद 34 बनाया नाबाद रोण मुस्तफा ने 31 दो विकेट निकाले जवाद उल्ला दो विकेट निकाले नूर अहमद जवाब में 126 मातर बना पाए 8 विकेट के नुकसान पर और लूक वूड और बरिंदो असरांग की जबर्दस गेद बाजी और देखे पॉइंट स्टेबल पर नजर डाले डेजर्ट वाइपर अब वो पकड़ मजबूत कर चुके हैं आठ वुकाबलो में 12 पॉइंट के साथ वो टॉप पर है और वो प्लेय आफ में जा चुके हैं बिल्कुल और टाटा बाइबाइब करके प्लेय आफ में गुस चुके हैं अरे चार्जा वार्योस वहीं के वहीं बने हुए हैं बिल्कुल और अब उनके पास चिंता का विशह है कि दुबाइ कैपिटल्स उनको पार न लगा दे तो टॉप फॉर कॉलिफाइ करेंगे तो शार्जा वार्योस के लिए ये हार जो है एक बहुत ही गलत टाइम पर आई है इस पूरे टॉर्नमेट में कहीं उनका टिकेट जो है वो छूट न जाए कॉलिफिकेशन का पर आपका टिकेट ये इस पर बना रहेगा लेकिन कल का मुकाबला बहुत जबर्दस मुकाबला है तो ये मुकाबला बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा कड़ा होने की पूरी पूरी उमीद है और इसलिए दोस्तों ये मुकाबला आपको देखना है एंज्वाइ करना है सिर्फ और सिर्फ डिजिटल टु स्पोर्ट के इस मंच पर कल का मुकाबला M.I. Emirates vs. Gulf Giants और इसलिए लाइक, शेर, सब्सक्राइब कीजिएगा नोटिफिकेशन की घंटी बजाएएगा हम सारे प्लाटफॉर्म सब उपरब्द है हमारे इस परिवार का हिस्सा बने के लिए धन्यवाद इस परिवार को और भी आगे बढ़ाना है चुनरेश बहुत दन्यवाद हमारे साथ जुडने का दोस्तों यू ही बने रहिएगा क्रिकेट के धमाल कमाल के लिए only on the platform called Digital to Sports. Thank you.